नमस्कार, आप देख रहे हैं Doctor Saheb और मैं हूं आपके साथ श्रुति। Doctor Saheb की आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि डायबिटीज के मरीजों को किस तरह अपने किडनी का ख्याल रखना पड़ता है और ये सारी जानकारी बताने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं बिहार के जाने माने डायबिटोलॉजिस्ट डॉक्टर मनोज कुमार। तो Doctor Saheb, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में।
Thank you.
Doctor Saheb, आज मैं एक सवाल लेकर आई हूँ कि डायबिटीज़ के जो मरीज़ होते हैं उनमें देखा गया कि अगर हाई डायबिटीज़ है तो यूरिन की समस्या जो होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, तो वो किस तरह अपने किडनी का ख्याल रखे?
देखिए, डायबिटीज़ के तीन मेजर कॉम्प्लिकेशन होते हैं। एक हार्ट का, दूसरा किडनी का, तीसरा जो होता है वो आँख का होता है और फोर्थ नर्व्स का होता है। यूजुअली इसमें देखा गया है कि जो हमारे इंडियंस होते हैं उसमें किडनी का इन्वॉल्वमेंट डायबिटिक पेशेंट में बहुत ज़्यादा होता है। बहुत ज़्यादा पेशेंट जो हैं आज के समझिए कि डेट में जो डायलिसिस हो रहे हैं वो मैक्सिमम केसेस वो डायबिटीज़ के कारण होते हैं जिन्होंने डायबिटीज़ को कंट्रोल नहीं रखा है। बस एक सिंपल सा समझ लीजिए कि अगर एक हम चाय बनाते हैं और चाय का छिन्नी होता है, अगर आप उसमें पानी डालते हैं सिंपल तो निकल जाता है, लेकिन जब आप उस पानी में चाय की पत्ती भी डाल दें, चीनी डाल दें, तो धीरे धीरे बंद बंद होने लगता है। वैसे ही हमारा ब्लड होता है, वो किडनी उसको साफ़ करता है, लेकिन अगर आपका ब्लड जो है उसमें Sugar काफ़ी हाई लेवल पे होगा तो उस कंडीशन में जो किडनी के जो पोर्स होते हैं, छेद जो होते हैं, वो धीरे धीरे बंद होने लगते हैं और अंत में जो है वो क्रोनिक डायबिटिक किडनी जो होता है वो हो जाता है। तो इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट ये ध्यान देना है कि मेरा Sugar जो है वो प्रॉपरली कंट्रोल्ड हो। प्लस अगर उन्हें किडनी की थोड़ी भी इन्वॉल्वमेंट हो रही है तो उसके अकॉर्डिंगली डॉक्टर से मिल कर के अपने दवाओं में चेंजेस कराएं, क्योंकि बहुत सी दवाएं हैं जो कि डायबिटिक की दवाएं हैं जो कि किडनी के इन्वॉल्वमेंट होने के बाद हम लोग नहीं लेते हैं। लेकिन कई बार होता है कि वो पेशेंट जो होते हैं वो बिना बताए हुए, बिना देखे हुए, बिना किसी डॉक्टर की सलाह के जो दवा चल रहा है उसको चलने देते हैं, तो वो ध्यान देना है। तीसरा चीज़ है कि दर्द की दवाएँ यूजुअली इंडिया में बहुत कॉमन है ये कि कहीं भी दर्द हो रहा है किसी भी दवा का दुकान में जाकर के दर्द की दवा ले लेते हैं और खाते हैं और लगातार खाते जाते हैं। उस कंडीशन में भी किडनी का इन्वॉल्वमेंट काफ़ी होता है, खासकर डायबिटिक पेशेंट में, तो उन्हें ध्यान देने की चीज़ है कि कभी भी ऐसी गलती ना करें।
Doctor Saheb, अगर किसी को डायबिटीज़ के कारण उनके किडनी में परेशानी आ रही है तो वो कैसे समझे कि उनके किडनी में परेशानी उन्हें आ रही है?
इन जनरल हम लोग देखिए हर छः महीने पे सभी जो ब्लड डायबिटिक पेशेंट होते हैं उनका टेस्टिंग ज़रूर करवाते हैं किडनी के लिए, लिपिड प्रोफाइल के लिए, ताकि देखने के लिए, क्योंकि यूजुअली किडनी का इन्वॉल्वमेंट बहुत कॉमन इसका फीचर है, तो ज़रूर करवाना चाहिए। लेकिन इन जनरल भी अगर पेशेंट हैं, अगर वो देख रहे हैं कि उन्हें पेशाब बहुत ज़्यादा हो रहा है, पेशाब में जलन हो रहा है, पैरों में सूजन हो जा रहा है, आँखों में हीमोग्लोबिन की कमी के कारण पैलर फील हो रहे हैं, तो उस कंडीशन में हम लोग मान के चलते हैं कि वो देखना चाहिए कि मेरा किडनी का इन्वॉल्वमेंट तो नहीं हो रहा है। उसके बाद वो डॉक्टर से मिल कर के जांच करा सकते हैं। लेकिन फिर भी हर डायबिटिक पेशेंट को हम लोग का यही रिक्वेस्ट होता है कि Sugar को कंट्रोल रखते हुए और हर छः महीने पे अपनी किडनी की जांच, अपनी आँख की जांच, अपनी हार्ट की जांच वो नियमित रूप से कराते रहें, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है हर डायबिटिक के लिए।
क्या अगर सही समय पर अपने डायबिटीज़ और किडनी को कंट्रोल नहीं किया गया तो ये किस तरह की घातक बीमारी का रूप ले सकती है?
अगर प्रॉपरली हम लोग अपने Sugar को कंट्रोल नहीं रखें और किडनी का इन्वॉल्वमेंट वो आगे बढ़ता जाए तो अल्टीमेटली जो किडनी जो होता है वो एंड स्टेज स्टेज में पहुंच जाता है, जहां पर कि किडनी के रिप्लेसमेंट के अलावा कुछ नहीं होता है। पहले डायलिसिस होना करना पड़ता है, फिर किडनी का रिप्लेसमेंट होता है, जो कि अपने आप में बहुत टीडियस काम है और बहुत खर्चीला चीज़ है। तो मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा कि उस एंड स्टेज पर ना पहुँच करके अपने Sugar को प्रॉपरली कंट्रोल करें, बीपी को कंट्रोल करें, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करें और डॉक्टर के बताए द्वारा मेडिसिन और डाइट को लें। मैं उम्मीद करता हूँ कि काफ़ी हद तक किडनी से बचाव हो सकता है।
तो उम्मीद करती हूँ Doctor Saheb ने जो जानकारी बताई है आपने उन्हें ठीक से सुना और समझा होगा। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Doctor Saheb से आपके क्या सवाल हैं हमें कमेंट कर या मेल बॉक्स के माध्यम से आप बता सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।